नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ laccha paratha। गेहूँ के आटे की रोटी या कोई भी तरह की रोटी हम रोज़ाना खाते ही हैं खाने में, पर कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ मज़ेदार भी खाएं, तो ये laccha paratha बना सकते हैं। ये दही वगैरह के साथ, चाय वगैरह के साथ, सभी के साथ बहुत बढ़िया लगता है। कोई चटनी के साथ लेंगे या अचार के साथ लेंगे, मज़ा ही आ जाएगा। बनाया तो ये भी जाता है गेहूं के आटे के साथ ही, पर बहुत बढ़िया लगता है। तो उसके लिए छन्नी में आपको डाल देना है गेहूं का आटा दो से तीन कप, या जितने आपको पराठे बनाने हैं laccha paratha उस हिसाब से आटा डाल दीजिए। साथ ही साथ स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और आटे को गूंदेंगे। तो जैसे हम गेहूं के आटे की रोटियों के लिए आटा गूंदते हैं ना, बस लगभग आपको इसका आटा वैसे ही गूंदना है। तो इसीलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालना है और आटे को गूंदना है। अब देखो, अगर इकट्ठा पानी डाल दिया तो एक बात होगी कि आटा जो है वो जल्दी से नरम हो जाएगा, और अगर आटा नरम हो गया तो आपको दूसरा आटा डालना पड़ेगा या फिर लच्छे इसके अच्छे से नहीं बनेंगे। इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालना और ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंद लेना है। देखिए मैंने आटा गूंद लिया। अब इस पर बिल्कुल थोड़ा सा नाम के बराबर तेल लगा ले या फिर घी भी लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर है। थोड़ा सा लगाने के बाद आटे को अच्छे से हम इस तरह से मसल लेंगे। तो देखिए कुछ ऐसा हो गया ये आटा। अब इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। अगर आप तुरंत भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं, पर मैंने इसे पाँच से दस मिनट के लिए रखा है। पाँच से दस मिनट के बाद इसमें से एक बड़ी सी लोई निकालेंगे, ज़्यादा बड़ी भी नहीं, बस थोड़ी सी बड़ी, रोटियों के जैसे आप लोई निकालते हैं उससे थोड़ी सी बड़ी। इसे चकले पर रखकर दोनों तरफ सूखा गेहूं का आटा छिड़क कर इसे हमें बेलना है। देखिए एक बड़ी सी रोटी बेलनी है, पर ज़्यादा पतली मत बेलना, थोड़ी सी हल्की सी मोटी रखना। तो देखिए कुछ इस तरह से मैंने पूरा रोटी को बेल लिया है। इस पर मैंने लगा लिया तेल एक से दो चम्मच जितना। हाथों की मदद से पूरी रोटी पर अच्छे से इसे स्प्रेड कर लेंगे, यानी कि फैला लेंगे। उसके बाद सूखा गेहूं का आटा इस तरह से छिड़कना है थोड़ा सा पूरी रोटी पर। अब यहाँ पर आप ले लीजिए नाइफ यानी कि चाकू या फिर पिज़्ज़ा कटर, उसकी मदद से ये लंबी लंबी आपको स्ट्रिप्स निकालनी है, लंबी लंबी पट्टियाँ आपको इस तरह से काट लेनी है। अब इन सभी पट्टियों को, इन सभी स्ट्रिप्स को आपको इकट्ठा एक इस तरह से जोड़ लेना है। उसके बाद इस तरह से एक लोई की तरह से बांध लेना है। ज़्यादा इसे ज़ोर से मत आपको प्रेस करना है, ज़्यादा ज़ोर से मत दबाइएगा, बस हल्का हल्का इन सबको इकट्ठा कर लीजिए, एक दूसरे से जोड़ लीजिए। फिर सूखा गेहूं का आटा छिड़क कर इसे हल्के हल्के हाथों से बेलन को आपको इस तरह से इसे बेल लेना है। laccha paratha रोटी की तरह पतला नहीं होता है, तो उसे कोशिश मत करना पतला करने की, बस इस तरह से मोटा ही बेलना। तवे पे सबसे पहले तेल डाल देना है या घी, उसके बाद ये पराठे को डालना। और इस पर पराठे सेकते समय आप घी भी लगा सकते हैं, तेल भी लगा सकते हैं, मक्खन भी, वो आपके ऊपर है जो आप पराठे में पसंद करते हैं। अगर आप ज़ोर ज़ोर से इसे बेलेंगे ना तो क्या होगा, इसके जो लच्छे हैं वो दब जाएंगे और आपका laccha paratha अच्छे से नहीं बनेगा। इसलिए हल्के हल्के हाथ से बेलना, फिर तेल घी या मक्खन से इसे अच्छे से दोनों तरफ सेक लेना। थोड़ा सा ये रोटी से मोटा होता है, इसे आपको अच्छे से सेकना है। उसके बाद इसे फिर से चकले पर ले लेना है और जब ये गरम गरम ही हो ना तो अपने दोनों हाथों की मदद से इस तरह से इसके लच्छे खोल लेने हैं। अब आप जैसे कोई भी दही तड़का के साथ, कोई भी सब्जी अचार, चटनी या फिर चाय के साथ ले सकते हैं। ये इतना गज़ब का लगता है ना, सच बता रही हूँ, आपको खाने में मज़ा ही आ जाएगा। आप इसके लच्छे देख सकते हैं कितने बढ़िया हैं। तो इसे ट्राई कीजिए और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.